Welcome back to part three of free will. तो अब शुरू होती है आ, समझाने की जो कॉन्फेडरेशन कहती है कि वो नए सिरे से समझाएँगे और जिसे कार्ला ने यहाँ पर बहुत ही सुंदर तरीके से लिखा है आ, उसको समझाने की कोशिश कर सकती हूँ मैं। आ, वो कहती है कि कॉन्फेडरेशन कहते हैं कि हम आपकी ये रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है ना, ये न्यूज़पेपर आज आया कि नहीं, लाइट जली कि नहीं, पावर चला गया, पानी चला गया, इसकी बातें नहीं कर रहे हम, उसके बाहर की बातें कर रहे हैं। थोड़ा सा विस्तार, अपनी चेतना का विस्तार करो तो उसकी बातें कर रहे हैं कि आपके इस भौतिक जिंदगी और आध्यात्मिक दुनिया, इसके बाहर की जो दुनिया है उसकी बात कर रहे हैं। आप इस भौतिक जिंदगी में अटके हुए हो, लेकिन उस भौतिक दुनिया की बात कर रहे हैं, उस दुनिया की जहाँ हम रहते हैं, मतलब कॉन्फेडरेशन रहती है। और इस शरीर को अपनी सीमा समझ के आप जो इसको इस्तेमाल करते हो, ओ I am limited to this body, no you are not. So हम उसके आ, उससे थोड़ा आगे की बात कर रहे हैं, एक नया नजरिया, नए नजरिए की बात कर रहे हैं। और हम यहाँ पर आते हैं और आपको कहते हैं कि हम खाली हाथ आए हैं, और हम कहते हैं कि अगर आप कुछ जानना चाहो, ढूंढना चाहो, तो वो कहते हैं ना कि अगर आप कुछ सीखना चाहते हो तो पहले तो अपने दिमाग को खाली करो, क्योंकि अगर एक ग्लास में पानी है और उसमें आप दूध डालना चाहते हो तो पहले उस पानी को फेंकना पड़ेगा ना, नहीं तो दूध डालोगे तो वो डाइल्यूट हो जाएगा और पानी बाहर गिर जाएगा। तो फेंकना पड़ेगा मतलब ये नहीं कि उसे फेंक ही दो, उसको दूसरे ग्लास में खाली कर दो या उसे थोड़ा सा साइड में रख दो। तो जब आपके दिमाग में आप ये सोचो कि मुझे सब पता है, तो आप जिंदगी में कभी कुछ नहीं सीख सकते। किसी भी सब्जेक्ट के बारे में अगर आप ये सोचते हो कि हाँ मैंने चार किताबें पढ़ ली और मुझे सब आ गया, अब तो मैं सिखाऊँगा, आप जिंदगी में कभी सीख नहीं सकते। और जब तक आपने जो सीखा है उसको सिखाओगे नहीं, तब तक तो बिल्कुल नहीं सीख सकते। तो वो कहते हैं कि सॉरी, वो कहते हैं कि यहाँ पर हम आपसे ये कहते हैं कि जब आप इसके बारे में सीखना चाहते हो तो खाली हाथ आकर बैठो।
खाली हाथ आपके होने चाहिए, एक तरह से आपका दिमाग खाली होना चाहिए। किन चीज़ों से, किन चीज़ों से खाली करना है? आपकी सभ्यता, आपका समाज, आपके धर्म, आपका संस्कार, आपकी खुद की सोच। आप जो समझते हो कि मुझमें बहुत बुद्धि है, मैंने बहुत सीख लिया, मेरे अनुभव, मेरा ये वो, मैंने ये पढ़ा था, वहाँ वीडियो में ये देखा था, सब कुछ साइड में रख दो और कुछ एक बेसिक चार सवालों के साथ अपनी जिंदगी और अपने इस खोज को शुरू करो। और वो क्या है? सत्य क्या है? नंबर वन, मैं कौन हूं? नंबर टू, मैं यहां क्या करने आई हूं? नंबर थ्री, जब मैं जिस चीज को मानती हूं, अगर मैंने उसे आजमा कर देख लिया तो कौन से तरीके से आजमाना मेरे लिए काम किया? नंबर चार, मतलब आ, मैं जिस चीज को मानती हूं, फॉर एग्जाम्पल मैं Tarot को मानती हूं, ठीक है, मैंने उसे आजमाया, या मैं डेस्टिनी को मानती हूं, मैंने Tarot आजमाया, मैंने numerology आजमाई, मैंने एस्ट्रोलॉजी आजमाई, लेकिन उन सब में मुझे सबसे बेहतर जवाब किसमें मिला, वो अपने आप के लिए सोचो। और ये मैंने एक अपना एग्जाम्पल दिया, आप अपनी जिंदगी की हर चीज के साथ ये आजमा सकते हो कि मैं ये करती हूँ, ऐसे करती हूँ, अगर मैं इसे ऐसे करके देखूं तो अच्छा, मैं मानती तो हूँ कि हाँ भगवान तो है, तो हिंदुइज्म में तो है, मतलब हिंदुइज्म तो कुछ होता नहीं, सनातन धर्म में ये भगवान है, तो अल्लाह क्यों भगवान नहीं है? चलो एक बार थोड़ा सुन के देखती हूँ, समझ के देखती हूँ। जिसको इसका सच्चा ज्ञान है उनसे थोड़ी गुफ्तगू करके देखती हूँ, बातचीत करके देखती हूँ। मैंने की है और मुझे सच में I have a lot of respect for those people who read the original Quran and who understand it, not the new version, and who understand the Quran in the right manner. Same thing for Bible. ये मैंने धर्म की बात की। इस तरह से कोई भी मान्यता, जैसे आपने माना कि ये सब्जी इसी तरह से बनती, क्यों भाई? एक सब्जी को दस तरह से बना सकते हैं, ट्राई तो करके देखो, रेसिपी ढूंढ के देखो। आपको नहीं पता तो कुकिंग क्लासेस कर लो, नहीं तो आजकल तो यूट्यूब पे सब मिल जाता है। तो हर चीज को ट्राई करके अलग-अलग तरीके से देखना चाहिए। इसे के, तो, तो ये मेन चार सवाल उन्होंने बोले। वो कहते हैं कि that realization that we have drunk drunk in a lot of bad information during our childhood is often our starting point in choosing to accelerate the pace of our spiritual and mental evolution.
हम ये सब जानते हैं कि बचपन से हमारे दिमाग में भरा गया है, घर से ज़्यादा स्कूल में, क्योंकि पहले ज़माने में तो घर में आ, शिक्षा होती थी आ, मतलब आठ दस साल की उम्र तक। आ, बहुत पुराने ज़माने की बात कर रही हूँ। और उसके बाद ये हुआ कि पाँच छः साल का छः सात साल का बच्चा हो गया तो गांव के पेड़ के नीचे भेज दिया मास्टर जी के पास। अब क्या हो गया है कि दो साल का बच्चा हुआ नहीं कि उसको स्कूल में डाल देते हैं। तो घर में तो वो बच्चा कुछ नहीं सीखता, स्कूलों में वो बहुत कुछ सीखता है, घर में भी सीखता है अपने माँ बाप को और परिवार के लोगों को देख के कि ये लोग क्या कर रहे हैं, अच्छा इनको ये सही लग रहा है तो फिर यही सही होगा। पापा ने जरा सी बात पे माँ को थप्पड़ मारा, खटाक, यही सही होगा, फिर मैं भी अपनी बीवी को बड़े होके फिर इसका मतलब यही करना है। ऐसे सीखते हैं बच्चे। और स्कूल में उसने टीचर को सुन लिया दूसरी टीचर से बात करते हुए, झूठ बोलते हुए, हाँ ठीक है मैं छुट्टी ले रही हूँ कल, मेरे को जाना है एक्चुअली अपने बॉयफ्रेंड के साथ डेट पे, लेकिन ये तो ऐसे छुट्टी देगी नहीं तो मैं तो सुबह फ़ोन कर दूंगी कि आ, मेरी तबीयत खराब है। बच्चे के दिमाग में आ गया झूठ बोलना सही है। तो सबसे पहले आपको ये करना है कि आपको ये मानना है, एहसास करना है इस बात का कि जन्म से लेके बचपन से लेके आपके दिमाग में बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन डाली गई है वो गलत है, झूठ है, और आ, आपको उसे एक नए सिरे से उसकी शुरुआत करनी है। और हमारी FREEWILL के बारे में सीखने की, चॉइस के बारे में सीखने की सबसे पहली शुरुआत वो है। ये हमारे अपने हैं, ये खून का रिश्ता है तो यही मेरा है, बाकी कोई मेरे लिए जान भी देने को तैयार हो तो ना ना वो तो पराया है, बहू तो दूसरे घर से आई है तो ये तो पराई है, मेरा बेटा अपना है। बहुत सारी बातें जब हम अपने दिमाग से, जब हम ऑन अ डेली लेवल अपने एक एक चॉइस और रिएक्शन को या एक्शन को सोचेंगे, समझेंगे, देखेंगे, तब हमें, और जब उसके ऊपर कॉन्टेम्पलेट करेंगे, अच्छा मैं ऐसा सोचती हूँ और मैं अभी ऐसा करने वाली थी, तो क्यों मैं ऐसा करने वाली थी, या मैंने क्यों ऐसा किया, क्या ऐसा सीखा था मैंने बचपन में, इसके अलावा मैं ऐसे भी तो कह सकती थी, ऐसे भी तो सोच सकती थी, क्या वो ज़्यादा सही नहीं होता?
मैं इस बात पर इतना गुस्सा क्यों करती हूँ, क्या हुआ था मेरे साथ बचपन में ऐसा जो मैं ऐसे रिएक्ट करती हूँ और ये मेरा ट्रिगर पॉइंट बन चुका है बिलीफ सिस्टम अनुभव की वजह से, वो भी बैड चाइल्डहुड या बैड इंफॉर्मेशन है चाइल्डहुड में। तो ये जब आप डेली तौर पे जब आप देखने लगोगे, सोचने लगोगे, आ, खुद को सोचना है, ये नहीं कि किसी को बताना है, तब आपको समझ में आएगा कि आप जो चॉइस कर रहे हो वो क्यों कर रहे हो। क्या आप फलाने आज फॉर एग्जाम्पल आप आ, अपने पेरेंट्स के साथ नहीं रहते, या आप अपने भाई बहन के साथ नहीं रहते, या आप आ, हफ्ते में एक बार अपने दोस्तों से मिलने जाते हो, तो वही दिन आप क्यों चुनते हो और ये आपने रूटीन क्यों बनाया है कि मुझे मिलना ही है, ऐसा क्या हुआ था? या अगर आपने आ, अपना अपनी जिंदगी में ये चॉइस की है तो उसकी वजह क्या है और क्या वो वजह आपने चुनी है सही मायने में, या कहीं ना कहीं आपकी फैमिली ने, फ्रेंड्स ने, समाज ने आपके दिमाग पे थोप दी है। नहीं नहीं, पार्टी तो सिर्फ सैटरडे को ही होती है, आगे पीछे तो काम करना होता है, पागल है, मंडे को कैसे पार्टी कर सकती हूँ मैं, और सैटरडे को क्यों काम करूँ भाई, वीकेंड है, क्यों? पार्टी तो कभी भी हो सकती है, रोज हो सकती है, और किसने बोला कि काम सैटरडे संडे नहीं हो सकता? मेरा तो सबसे ज्यादा काम सैटरडे संडे को ही होता है। तो कौन सा चॉइस, कौन सी FREEWILL आप कहाँ पर क्यों एक्सरसाइज कर रहे हो, इसके बारे में जब बैठ के सोचोगे तो बहुत सारे अपने चॉइसेस खुद बदल दोगे। Um, uh, starting point to in choosing to accelerate the pace of our spiritual and mental evolution. Before we begin to play the game of life, we consciously choose to know the truth for ourselves. We begin to build our own intelligence. तो ये जो जिंदगी का आप खेल खेलने जा रहे हो ना, अब तक तो आप अंधाधुंध खेल रहे थे। आप एक मिनट, मेरा बैटरी, अच्छा अभी है पाँच मिनट। अ, अभी तक तो आप अंधाधुंध खेल रहे थे, तब आप LAW OFONE के बारे में अवेयर नहीं थे, चॉइस और FREEWILL के बारे में अवेयर नहीं थे, आपको नहीं पता था, तो आप उस हिसाब से खेल रहे थे। पर अब जब आपको पता है तो यहाँ से ये जो जिंदगी का खेल आप खेल रहे हो, क्या आप नहीं चाहोगे कि आप इसे अलग तरीके से खेलो, क्या आप नहीं चाहोगे कि आप सही चॉइसेस करो? ये I am really thankful to पा कि उन्होंने ये ग्रुप बनाया और FREEWILL वाला, और उन्होंने हमें ये मौका दिया कि हम हर रोज़ अपनी एक एक बात, अपनी एक एक सोच, अपना एक एक कर्म अवेयरनेस में हम जिएँ और कहने से पहले सोचें, पूछने से पहले सोचें, कुछ भी। अच्छा, अभी ग्रुप में तो हम सिर्फ कहना और पूछने तक सीमित हैं, लेकिन जिंदगी में तो वहां तक सीमित नहीं है ना। जिंदगी में तो हम जो करते हैं दूसरे लोगों के साथ, उसमें तो बहुत बार हम FREEWILL इन्फ्रिंज कर सकते होंगे, करते ही होंगे। अब ये तो ग्रुप में नहीं पता या पा को नहीं पता, तो इसीलिए पा ने हमको वो ट्रैकर दिया है। सो, हो सकता है यहाँ से हम अपने इस नए गेम की एक शुरुआत कर पाएं और अपने लिए एक नई बुद्धिमानता का इजाद कर पाएं और उसे सुधार पाएं। Breaking away from religious authority, we take personal responsibility for the process of our spiritual and ethical evolution. Breaking away from the scientific view, we claim to have as much of a higher or heavenly nature in our makeup as we do of the lower or earthly nature, which is the study of science and psychology. जब हम अपने धार्मिक, जो हमारे गुरु हैं या हमारे माँ-बाप ने हमें जिस तरह से बोला कि धर्म इस तरह से पालना है, मानना है, जो भी करना है, जब हम इससे खुद को दूर करते हैं तो ये हमारी अपनी जिम्मेदारी हो जाती है। और there is a law of responsibility also, उसके बारे में मैं अलग से वीडियो बना दूंगी। हमारी अपनी जिम्मेदारी हो जाती है कि हम अपनी आध्यात्मिक और हमारे एथिकल, मतलब हमारे जो नॉट सामाजिक संस्कार, नॉट इस धरती पे बनाए हुए संस्कार, बट क्रिएटर के बनाए हुए संस्कार और एथिक्स के सही क्या है और गलत क्या है, वो जो क्रिएटर के हिसाब से है, लॉज ऑफ द यूनिवर्स के हिसाब से है, वो वाले एथिक्स, उसकी उन्नति हमारी जिम्मेदारी हो जाती है। और जब हम इस दुनिया के वैज्ञानिकों की नजरिए से खुद को अलग करते हैं, अब अगर मैं इसको समझाना चाहूं एग्जाम्पल के तौर पे, तो जब हम उस वैज्ञानिक रूप से हम अपने आप को उससे जुदा करते हैं और अलग करते हैं, uh, we claim to have as much of a higher and heavenly nature in our makeup as we do of the lower or earthly nature, which is the study of science and psychology. जब हम उस इस तीसरी घनत्वता की साइकोलॉजी और विज्ञान से खुद को जुदा करके रचयिता के विज्ञान और उसकी रचना या उसकी सोच से खुद को जोड़ते हैं, तब हम यूँ कह लो कि धरती से स्वर्ग की तरफ एक तरह से कदम रख रहे हैं। और उसकी रचना क्या है? नेचर। वहाँ हमें किसी साइंस की जरूरत नहीं। जैसे आ, कल अगर आपने मेरा वो परसों circadian system of cell function का वीडियो देखा होगा, उसमें नेचर के साथ इंसान की जिंदगी वैज्ञानिक तौर पे किस तरह से रचयिता ने जोड़ी है, पूरा डिटेल में समझाया है डॉक्टर ने। It, it was so beautiful to understand that that your urine, your feces, मतलब आपकी टॉयलेट पेशाब जो भी है वो सब खाद है इन पेड़ पौधों के लिए और बहुत सारे कीटाणुओं के लिए, वो उसी पर जीते हैं और वो कीटाणु उस पर जीते हैं और उसके बाद वही मिट्टी को उपजाऊ बनाते हैं या नर्म बनाते हैं और वहीं से जो पेड़ पौधे हैं वो उनको अपनी खाद मिलती है। क्यों? क्योंकि वही पेड़ों से तोड़ के या खेतों से तोड़ के तो हम खा रहे हैं और वही तो हमारे पेट में जा रहा है और वही तो निकल रहा है। तो ये सारा साइकिल जो रचयिता ने बनाया, ये वैज्ञानिक तौर से, ये हम समझते ही नहीं हैं। तो ये बात उन्होंने वहाँ पर बताई थी और वो कहते हैं कि वैज्ञानिक तौर से जो आजकल के साइंटिस्ट्स बता रहे हैं वहाँ से खुद को अलग करना। अब कैसे, मैं एग्जाम्पल देने वाली थी, कहीं कोई गलत ना समझ ले इसलिए। आ, धर्म के तौर पे खुद को कैसे अलग करना। अब मैं सिख में पैदा हुई, मैं पचास बार बोल चुकी हूँ, फिर भी दोहराती हूँ। सिख धर्म में पैदा हुई, जो सिख धर्म को मतलब गुरुद्वारे को नहीं लेकिन निरंकारी मिशन को मानते थे। शादी मैंने जिद करके मैंने कहा मुझे नहीं मानना है आप लोगों का ये धर्म शर्म ये वो जो भी, मुझे हिंदू धर्म पसंद है। हिंदू धर्म में आने के बाद मुझे लगता था हिंदू धर्म वाले लोग बड़े अच्छे होते हैं, इनसे अच्छा तो कोई है ही नहीं। क्यों? Again the choice that I made was because मेरे आसपास जितने हिंदू धर्म वाले लोग थे वो बहुत ही सुखी परिवार में रहते थे, बड़े प्यार से रहते थे, हार्मनी में रहते थे, कभी किसी ने ऊँची आवाज से एक दूसरे से बात तक नहीं की। मैंने कहा अरे हिंदू तो बड़े अच्छे हैं, तो मैंने कहा मैं तो इन्हीं से शादी करूँगी। कर ली हिंदू से शादी। उस एनवायरनमेंट की वजह से I made that choice. और उसके बाद क्या हुआ, मुझे पता चला, एहसास हुआ कि Hindu, I am sorry to say but I am talking about my experience, don't take it personally, that किसी भी धर्म के लोग अच्छे या बुरे नहीं होते, सारे it's it's a very personal choice. हर धर्म में अच्छे और बुरे लोग होते। Let's put it that way, that was a better way of putting it. किसी भी धर्म में लोग अच्छे या बुरे नहीं होते, हर धर्म में हर तरह के लोग होते हैं, अच्छे भी हो सकते हैं बुरे भी हो सकते हैं। और मेरा एक्सपीरियंस ऐसे रहा कि ये लोग दोगले हैं। आ, वो आएगी अभी बनाने, she was not well, sorry. So this was my experience, so I disconnected from that. ठीक है, शादी के बाद मुझे फोर्स किया गया हिंदू धर्म पाठ पूजा सीखने में, मैंने सीखा और उसके बाद रोज का मैंने करना बंद कर दिया after I separated with my husband. But मेरा प्यार जिन जिस एक आइडल से था या जिस वजह से भी था, अगेन वो क्यों था, क्योंकि मैंने कहानियां पढ़ी थी स्कूल में, कॉमिक बुक्स में मैंने शिव और कृष्णा और इन सब की जो कहानियां पढ़ी उसमें मुझे ये बड़े अच्छे लगे, कितने प्यारे लोग हैं, प्यार हो गया और प्यार हो गया तो उनको भगवान मान लिया और उनको भगवान मान लिया तो टंगे हुए हैं मेरे घर में आज बेचारे। अब आते हैं साइंटिफिक व्यू पे। अब साइंटिफिक व्यू क्या अलग है। पहले मैं दिन में दो बार टूथपेस्ट पूरा ब्रश के ऊपर लगा के रगड़ के ब्रश करती थी। आ, जब पता चला उसमें फ्लोराइड होता है और क्यों डाला गया और उससे हमारा पीनियल ग्लैंड बंद होता है, कट टू आज दो तीन साल हो गए, नमक के अलावा मैं मैंने पेस्ट कभी यूज ही नहीं की है। नमक, हल्दी और उसमें सरसों का तेल, that's it, बना के रखा हुआ है। जहां जाती हूँ एक छोटी सी डब्बी में डाल के ले जाती हूँ। I don't carry toothpaste. I wish my children would listen but they don't listen. But I try and get herbal toothpaste and all. साबुन, साबुन तो इस्तेमाल ही कर, वैसे वो तो मैं पहले भी ज़्यादा नहीं करती थी, बेसन में दूध दही मिलाती थी और वो ही इस्तेमाल किया है मैंने सारी उम्र। ये तो अभी आठ दस साल से छोड़ दिया था और साबुन यूज़ करने लगी थी, अब वो बंद कर दिया। अब दूध दही भी नहीं और साबुन भी नहीं। कभी हुआ तो नीचे पैर गंदे हो जाते हैं तो उस पर साबुन लगाती हूँ। साइंस, साइंस अभी वो लैपटॉप का और वाईफाई का तो मैं कुछ कर नहीं सकती हूँ, फ़ोन का मैं कुछ कर नहीं सकती हूँ, सारा काम ही उस पर है। आ, किताबें मैं किंडल पर नहीं पढ़ती, that I like my hard copy in my hand, वो मुझे चाहिए। बहुत सारी ऐसी शैम्पूज हो गए, शैम्पू की जगह वो साइंटिफिक हमने लैब में टेस्ट किया है, ये होता है वो होता है, घंटा कुछ नहीं होता है, सिर्फ केमिकल्स होते हैं जो तबीयत खराब करते हैं।
तो शैम्पू वैम्पू आ गई वापस घूम फिर के वही शिकाकाई पे। हेयर कलर बंद कर दिया था, मेहंदी लगानी शुरू की है, पता नहीं कितने दिन टिकती है, ये भी छूट जाए कहीं मेरे से। तो जैसे जैसे पता चल रहा है, जैसे जैसे वैसे वैसे अपने आप को processed food, the biggest pain of today's times, television and processed food. Television तो कम हो ही गया, बॉलीवुड थिएटर्स जाना नेग्लिजिबल हो गया। आई थिंक पाँच साल बाद मैं एक बार अभी गई थी, not otherwise. And television is like once in a blue moon. My children keep watching, so I happen to see, कहीं बैठ गई दस मिनट। टेक्नोलॉजी से दूर करती जा रही हूँ खुद को। साइंटिफिक चीज़ों से जो वो लोग बोलते हैं ये इस्तेमाल करो वो इस्तेमाल करो। अभी जो निधि गौर के साथ सेशन किया था, अभी गौरहरी जी के साथ दोबारा फ्राइडे को सेशन है, नेक्स्ट फ्राइडे को, आ, एक सब्जेक्ट के बारे में। तो निधि गौर जी के साथ आ, जो सेशन किया था उसमें उन्होंने बता दिया why you should not use those synthetic और polyester bras, padded bras, underpants, nylon और सिंथेटिक वाले, ओ लेस ये वो। I mean I don't want to talk about it, but this is how you can disconnect yourself from scientific view of what do we choose. हम क्या चुनते हैं। Uh, Confederation suggests that we are every bit as much citizens of eternity and infinite things as we are limited earthly beings who are born only to die. और कॉन्फेडरेशन कहती है कि हम, हमारा एक एक कण, हम पूरी तरह से इस अनंत और अनंत ब्रह्मांड का एक हिस्सा हैं, और उतना ही जितना कि हम इस इंसान की जिंदगी में एक लिमिटेड समय के लिए, एक थोड़े से समय के लिए पैदा हुए हैं, जो आखिरकार मरने वाले हैं और मरने के बाद पुनर्जन्म भी लेने वाले हैं। लेकिन हम अनंत हैं, citizens of eternity and infinite things. Infinite things, citizens of infinite things मतलब ब्रह्मांड में जितने कण हैं, हर प्लैनेट के ऊपर जितनी चीजें हैं, ब्रह्मांड के सारे प्लैनेट्स पे, सारे आकाश गंगा में, सारे सौर मंडलों में, उन सबके साथ भी हम एक हैं।
वो और हम, हम में कोई फर्क नहीं है क्योंकि लॉ एक है, ये तो हमें पता चल गया। अब हम एट, मतलब एटर्निटी इन्फिनिट है कि सब कुछ हम हैं और सब कुछ हम सब कुछ हैं। I don't know how to say it in two different ways. और हम अनंत समय के लिए हैं, जब से ये ब्रह्मांड शुरू हुआ है और जब तक खत्म नहीं, खत्म तो होने ही नहीं वाला, तो तब तक के लिए हम हैं। जीते रहो, मरते रहो, जीते रहो, मरते रहो। वो तीसरी घनत्वता में होता है, चौथी घनत्वता में डरा दिया पाने बोल के कि वहाँ पे तो पता नहीं कितने हजारों साल की एक जिंदगी होगी। मैं तो डर गई वहीं पर। हजारों साल की जिंदगी एक, जिसके अंदर आप सिर्फ क्या कर रहे हो, प्यार सीख रहे हो। Wow. I always said God is equal to love and love is equal to God. I don't know लोगों को ये छोटी सी बात समझ में क्यों नहीं आती। अच्छा ये कितना लंबा है? अच्छा है लंबा, तो मतलब मुझे एक और सेशन करना पड़ेगा।